रिसेंटली हमने अपनी वीडियो में बताया था कि sarita jethu के घर आ गया है नन्हा मेहमान। अब नन्हा मेहमान का जेंडर जानने के लिए लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं कि Baby Girl आया है या आई है या बेबी बॉय हुआ है। आज इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे और हमें कैसे पता चला है, हमारे सोर्सेज क्या है, वो भी हम इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले तो हम बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहते हैं उन दोनों को कि वो मम्मी पापा बन गए हैं फिर से 10 साल बाद। ये काफ़ी बड़ी गुड News है और हर कोई इस दिन का वेट करता है अपनी ज़िंदगी में। हर कोई कपल चाहता है कि ये दिन उनकी ज़िंदगी में जल्दी जल्दी आ जाए। इनकी ज़िंदगी में भी काफ़ी समय बाद इनके बेटे के 10 साल बाद में इनके घर में नन्हा मेहमान आया है। आइए बताते हैं कि इनके घर में क्या हुआ है। दरअसल इनके घर में हुई है Baby Girl. जी हाँ, इनका बेटा पहले से ही है और अब इनके यहाँ पर बेटी भी आ गई। इस चीज़ को ये लोग कई बार कहते हुए देखे गए थे कि Baby Girl आ जाए, Baby Girl आ जाए तो फैमिली कंप्लीट हो जाए। और अब ये खबर आ रही है कि इनके घर Baby Girl आई है। दरअसल इनके जो व्लॉग है, अगर आप उनको ध्यान से देखोगे तो वो कई बार ये चीज़ें कहते हुए दिखाई पड़ रहे हैं कि वो एन आई सी यू में रहेगी क्योंकि उसकी तबीयत ठीक नहीं है, उसको इन्फेक्शन हुआ है। वहीं पर कल के व्लॉग में सरिता भी ये कहती हुई देखे थी कि मेरी गुड़िया, इस तरीके की बातें अगर वो कर रहे हैं तो इससे साफ पता चल रहा है कि उनके घर में Baby Girl आई है। और जल्द ही सरिता के खुद के फे-, मुंह से ये बात सुनने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा कि उनके घर Baby Girl आई है। तो हम करते हैं वीडियो को एंड। अभी की News कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने राय ज़रूर बताइएगा और कॉन्ग्रेचुलेशन उनकी वीडियोस में लिखना ना भूलिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।